नमस्ते दोस्तों में वर्षा आप सभी का स्वागते रसोई घर में आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं बचीवी रोटी से बनने वाले बहुती क्रिस्पी और टेस्टी समोसे अक्सर सभी के घरों में रोटी बची जाती है बहुती अच्छा उपयोग है अब ज़रूर से ट्राइ कीजिए तो चले बनाना शुरू करते हैं बचीवी रोटी से समोसे तो इसे बनाने के लिए यहां पर मैंने तीन रोटी ली है तो यह रोटी जो मैंने सुभा बनाई थी उसमें से बच्ची भी है तो इन रोटीों को अभी हम साइट में रख देंगे और समोसे के लिए चट पटा सा मसाला बना के तयार करेंगे तो गेश चालू करके गेश पर कड़ाई रखी है इसके अंदर हम डाल देते हैं एक चम्मच तेल को थोड़ा सा गरम होने देते हैं और अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच राई इसके साथ हम डाल देते हैं आधी चम्मच जीरा अब मैंने यहां पर एक प्याज और दो हरी मिर्च ली है जिसे कट कर लिया है यह भी इसमें एट कर देते हैं उचरा लेते हैं इन सभी चीजों को अब मैं यहां पर डालूंगे आधी चम्मच साबूत धनिया बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा इससे और एक पीछ हम इसमें हींगे एट करेंगे तो इन सभी चीजों को अच्छे से भून लेते हैं और प्याज को थोड़ा सा सौफ्ट कर लेंगे बहुत ज्यादा प् इसे भी चला लेते हैं आप चाहें तो यहां पर अद्रक और हरी मिर्च का पैस्ट भी एट कर सकते हैं और अब हम इसमें आलू डालेंगे मैंने तेन आलू लिये हैं जेने बोईल करके इनका छिर्का निकाल लिया है और इने हाथों से थोड़ा सा मैश कर लिया है तो चला इसकी जगे अमचूर पाउडर या निम्बू का रज भी यूज़ कर सकते हैं तो इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो सबी चीज़े यहां पर मिक्स हो चुकी है तो अब मैं इसमें एक चमत चीनी डाल देती हूं चीनी ओप्शनल है अगर आप डालना चाह अब मैंने यहां पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है इसके अंदर हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच मेदा करीब एक से दो चोटी चम्मच पानी बहुत ज्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि हमें जो इसका गूले गाड़ा गाड़ा ही बनाना है चम्मच से मिक्स कर लेत फॉनक म्मच में जो राख करएए तो सब्सक्राइब बने कर लें तो सब्सक्राइब लेज ब्सक्राइब एक के दीतili में जोटीfach जे उब जो जो आएक ल्या गोला हैं जबने फार कर देटे हैं उदresser कर देतल जब अगर आपको लगता है यह कहीं से खूल रहा हैं तो टोड़ा से गोल अपिस में और लगा दिछ से चिपका दिछी ताकर आप मसाला भरें सन दुमें बिलकुल निकले और अब हम इसके अंदर मसाला भर देते हैं तो करीब एक से देड़ चमच मसाला डालूंगे में भूछ ज्यादा मसाला नहीं डालना है हमें अब देखे और इसकी जो साइट के किनारे हैं इसके उपर भी हम मेदिका गोल लगा देंगे तो हातों में इस तरह से उंगली की साइटा से आप थोड़ा थोड़ा घोल सबी दूर लगा दीजिए तो बनाना भोती आसान है और बच्चिवी रोटियों का भोती अच्छा उप्योग है आप जरूर से ट्राई कीजिए इसे और इसे भी हम अच्छे से चिपका देते हैं त समोसे की मिलके तैयार हो चुकी है तो सभी समोसे हम इस तरह से बना के तैयार कर लेंगे जाते हैं और जो यह मेदा भचावा flourishbers याला जो मेदे का गोल भूबचा है इसमें पानी बढ़ा देते हैं क्योंकि पहले हमने इसे गाड़ा गोल बनाया था और अब हम हम इसका पतल प्राइन भी डाल सकते हैं और अब हम इसके अंदर यह समोसा करेंगे इसा करने से जो समोसे की बाहर की जो लेयर होगी बहुती क्रिस्पी सी बनेगी तेरी कि सभी तरब से ढूरने यहां पर हम इस अच्छे से घोल में करने तेल tomar आ से में तरं यहां तरब से हैं हम इनकी साइट चेर्ज कर When तो सभी समों से हम इसी तरह से पलड़ देंगे और एक अच्छा सा कलर आने देते हैं और क्रिस्पी से इने होने देते हैं देखे बहुती सुन्दर सा कलर आ चुका है और बहुती क्रिस्पी से हो चुके हैं तो अब हम इने तेल में से बहार निकाल लेते हैं और सबी समोसे हम इसी तरह से प्राई कर लेंगे तो यह लिजे फ्रेंट्स बच्ची वी रोटियों के बहुती टेस्टी बहुती क्रिस्पी समोसे बनकर बिल्कुल तयार है आप जरूर से ट्राई कीजिए बच्ची वी रोटियों का बहुती अच्छा उप्योग है इसे बच प्रशा भाव सार्स रेसेपी इस पे विजीट कीजिए इसकी लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी तो मिलते हैं एक नई रेसेपी के साथ